हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको देने वाली हूँ मोगरा फूल से संबंधित सभी जानकारियाँ। अगर ये वीडियो पूरा आप देख लेते हैं तो आपके मोगरा के पौधे में फूलों की संख्या कभी भी कम नहीं होगी, आपका मोगरा का पौधा कभी भी ख़राब नहीं होगा और हमेशा फूलों से भरा रहेगा। आगे मैं आपको बताने वाली हूँ मोगरा पौधे से संबंधित इसकी देखभाल और खाद से संबंधित सभी जानकारियाँ, जो अगर आप एक बार जान लेंगे तो आप मोगरा के पौधे के एक्सपर्ट हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, ज़्यादा समय को बर्बाद ना करते हुए चलिए हम वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और सबसे पहले हम बात करेंगे टिप्स नंबर वन की। जो पहली जानकारी है मोगरा से संबंधित वो ये है कि मोगरा जो है वो गर्म जलवायु का पौधा है और गर्मी के टाइम ही इसमें फ्लावरिंग होती है। जो इसका सीज़न है वो है गर्मी का टाइम। ठंड में मोगरा डोरमेंसी में चला जाता है, यानी कि ठंड के टाइम हमारा मोगरा का पौधा फूल देना बंद कर देता है, इसकी ग्रोथ काफ़ी स्लो हो जाती है। तो अगर आप मोगरा का पौधा लगाना चाहते हैं तो गर्मी का टाइम सबसे बढ़िया टाइम है, यही सही टाइम है मोगरा का नया पौधा लगाने का और इससे फूल लेने का। इसके बाद बात करते हैं हम टिप्स नंबर टू की। टिप्स नंबर टू है मोगरा की वैरायटी। मोगरा के जो फूल हैं वो कई तरीके के आते हैं, यानी कई आकार के फूल आपको मार्केट में मिलेंगे। इसके कुछ फूल ऐसे होते हैं जिनकी जो पंखुड़ियाँ होती है, इसकी जो आकृति होती है वो गोल होती है। ऐसे फूलों की जो पत्तियाँ होती हैं वो भी शेप में गोलाकार होती हैं, इनकी आकृति भी गोल होती है। कुछ मोगरा के पौधे ऐसे होते हैं जिनकी जो पंखुड़ियाँ होती हैं वो लंबी लंबी होती हैं और जो पत्तियों का आकार है वो भी कुछ लंबा लंबा सा होता है। ये देखिए आप, ये कुछ अलग वैरायटी का है। तो इस समय मैंने आपको तीन तरह के मोगरा के फूल दिखाए हैं। एक तो ये वाला जिसकी पंखुड़ियाँ लंबी होती हैं, एक ये दूसरा जिसकी पंखुड़ियाँ गोल होती हैं। अगर आपको ऐसा मोगरा का फूल चाहिए जिसमें बहुत अच्छी खुशबू आती हो तो ये जो गोल पंखुड़ियों वाला मोगरा का फूल है इसी पौधे को आप लें, इसमें बहुत अच्छी खुशबू आती है। टिप्स नंबर थ्री जो कि है सनलाइट यानी धूप। हमें हमारे मोगरा के पौधे को कितना धूप देना है। जैसा कि मैंने पीछे आपको बताया कि मोगरा का पौधा एक गर्म जलवायु का पौधा है, एक धूप का पौधा है। गर्मी में ही इसमें सबसे अच्छी फ्लावरिंग होती है। तो धूप के लिए इसको जितनी अच्छी धूप मिलेगी आपका पौधा उतनी ही अच्छी ग्रोथ करेगा और उतनी बढ़िया फ्लावरिंग करेगा। तो इसीलिए जब भी आप मोगरा का पौधा अपने गार्डन में लेकर आते हैं तो इसे आप अपने घर की ऐसी जगह पे रखें जहाँ पर सबसे अच्छी आपके गार्डन में धूप आती हो, जहाँ पूरे दिन की धूप आपके घर में रहती हो, ऐसी जगह पर ही आप मोगरा के पौधे को रखें। धूप में मोगरा का पौधा कभी भी ख़राब नहीं होता है। आप सोचें कि तेज़ धूप है तो मोगरा का पौधा जल जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तेज़ धूप में ही मोगरा का पौधा अच्छी फ्लावरिंग करता है। अब बात करते हैं हम टिप्स नंबर फोर की, जो कि है मोगरा पौधे की प्रूनिंग।
मोगरा के पौधे पर लगातार नई ब्रांच लेने के लिए और पौधे को घना बनाने के लिए इसकी जो बेकार ब्रांचेस है, सूखी हुई ब्रांचेस है, ख़राब होती हुई ब्रांचेस है, इसको प्रून करके निकालना, काट करके निकालना एक बहुत ज़रूरी काम है। जितना ही आप इसकी प्रूनिंग करेंगे आपका पौधा उतनी ही ज़्यादा नई ब्रांच निकालेगा और आगे जाकर आपका पौधा उतना ही घना होगा। अगर आप में से किसी के घर पे मोगरा का पौधा है और इसमें सिर्फ लंबी लंबी ब्रांच है, पौधा घना नहीं है, तो आपको इसकी प्रूनिंग पर ध्यान देना चाहिए। जितनी भी लंबी ब्रांच है इसकी ऊपर से आप थोड़ा थोड़ा काट देंगे तो ज़्यादा नई ब्रांचेस निकल कर आएंगी और आपका पौधा कुछ ही दिन में घना हो जाएगा। प्रूनिंग के साथ सूखे हुए फूलों को टाइम टाइम पर काट कर निकालना भी मोगरा के पौधे में बहुत ज़रूरी काम है। जब भी आप मोगरा के पौधे की प्रूनिंग करते हैं, एक ब्रांच को काटते हैं तो हमेशा वहाँ से दो नई ब्रांचेस निकल कर आती है। तो ये मोगरा के पौधे को घना बनाने का सबसे आसान ट्रिक है। इसके ऊपर आपको ध्यान देना ज़रूरी है अगर आपका मोगरा का पौधा घना बिल्कुल भी नहीं है। मोगरा के पौधे पर हार्ड प्रूनिंग यानी कि ऊपर से जितनी भी इसकी पुरानी ब्रांचेस है उसे कम से कम 40 से 50% आप काट करके निकाल दीजिए। पर ये जो काम है हम अप्रैल के महीने में करते हैं, लेकिन अगर अभी तक आपने ये काम अपने पौधे पर नहीं किया है तो अभी भी ऊपर से इसकी कम से कम 30-40% ब्रांचेस को जो कि पुरानी है, पिछले साल की है, इनको काट करके आप निकाल देंगे तो ज़्यादा नई ब्रांचेस आपको आपके पौधे पर मिलेगी, तो आपका पौधा ज़्यादा घना होगा। और मोगरा का पौधा हमेशा नई ब्रांच पर ही नई कलियां बनाता है, तो जितनी ज़्यादा नई ब्रांच उतनी ही अच्छी फ्लावरिंग आपको अपने पौधे के ऊपर मिलेगी। टिप्स नंबर फाइव वो है इसके पौधे की मिट्टी की गुड़ाई। जब भी आपको टाइम मिले तो महीने में कम से कम एक बार आप अपने मोगरा पौधे की मिट्टी की गुड़ाई ज़रूर करें। गुड़ाई करने से जो मिट्टी सख्त हो गई है वो हल्की हो जाती है, भुरभुरी हो जाती है, नीचे तक हवा का संचार बना रहता है जिससे जड़ों की ग्रोथ अच्छी होती है। तो जब भी किसी पौधे की जड़ की ग्रोथ अच्छी होती है तो पौधा अपने आप में ही आगे जाकर अच्छी ग्रोथ करता रहता है। टिप्स नंबर सिक्स है मोगरा पौधे की वाटरिंग आपको कैसे करनी है। हमेशा मोगरा के पौधे की जो मिट्टी है इसको आपको मॉइस्ट रखना है, इसको कभी भी सुखाना नहीं है। अगर आप अपने मोगरा के पौधे की मिट्टी को सुखा देंगे तो इसकी ग्रोथ रुक जाएगी और आपके पौधे की जो जड़ की ग्रोथ है वो कम होगी, तो पौधा भी ऊपर ग्रोथ कम करेगा। तो इसीलिए इसकी मिट्टी को हमेशा आपको हल्का मॉइस्ट रखना है, इस तरीके से जैसा कि ये मिट्टी आपको दिखाई दे रही है, इस तरीके से मिट्टी को सख्त नहीं रखना है आपको। तो इसलिए ये कंडीशन बनने से पहले ही कि मिट्टी नीचे तक सूख जाए, आप अपने पौधे में वाटरिंग कर दीजिए। मिट्टी के मॉइस्ट रखने के दो फ़ायदे हैं, एक तो आपके पौधे की जड़ की ग्रोथ पर इसका बुरा असर नहीं पड़ता है। दूसरा फ़ायदा ये होता है कि अगर आपके पौधे की मिट्टी हल्की मॉइस्ट बनी रहती है तो जो इसके ऊपर खिलने वाले फूल हैं वो भी देर में सूखते हैं। लेकिन अगर आपके पौधे की मिट्टी एकदम से सूख जाएगी, सख्त हो जाएगी, तो इसके ऊपर जो खिले हुए फूल हैं वो भी सूख कर अचानक से ही झड़ जाएंगे। तो अगर आपको अपने पौधे की फूलों को ज़्यादा देर तक अपने पौधे पर बनाकर रखना है तो इसकी मिट्टी हमेशा आप हल्की मॉइस्ट रखें।
टिप्स नंबर सेवन, अगर आप अपने गार्डन में मोगरा का नया पौधा लगा रहे हैं तो इसकी मिट्टी कैसी होनी चाहिए। मिट्टी आपको कैसी रखनी है जिससे कि आगे जाकर आपके मोगरा के पौधे में ग्रोथ अच्छी हो और फूल ज़्यादा से ज़्यादा निकल कर आए। तो यहाँ एक बहुत ही आसान सा पॉटिंग मिक्स आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ। ज़रूरी नहीं है कि आप हमेशा बहुत सारी चीज़ों का इस्तेमाल पौधे को लगाते समय करें। कुछ दो तीन चीज़ें हैं, अगर ये आप अपने पौधे की मिट्टी में मिला लेंगे तो आपका पौधा पूरे साल अच्छी ग्रोथ करता रहेगा और और इसकी मिट्टी में पानी रुकने की समस्या और कोई भी कीड़ा और फंगस लगने की समस्या कभी भी नहीं आएगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सिर्फ दो चीज़ें ली है। यहाँ जो मैंने पहली चीज़ ली है ये है गोबर की सूखी हुई खाद। आपको गोबर की अच्छे से सड़ी हुई सूखी हुई खाद लेनी है। अगर आपको गोबर की पुरानी खाद ना मिले तो आप वर्मी कंपोस्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। गोबर के साथ जो दूसरी चीज़ मैंने ली थी वो है आधी मात्रा मिट्टी की। और ये जो तीसरी चीज़ आपको दिखाई दे रही है ये है कोकोपीट। कोकोपीट का इस्तेमाल हम यहाँ पर इसलिए कर रहे हैं क्योंकि कोकोपीट मिलाने से मिट्टी की जो ड्रेनेज है वो बहुत अच्छी रहती है। एक तो मिट्टी में किसी भी तरीके का कोई पानी नहीं रुकता है और पौधे में जड़ की ग्रोथ भी आगे जाकर बहुत अच्छी होती है। यहाँ पर जो कोकोपीट की मात्रा है वो 20% आपको रखनी है। कोकोपीट की जगह आप धान के छिलके का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पास कोकोपीट नहीं है तो धान के छिलके से भी मिट्टी की ड्रेनेज बहुत अच्छी होती है। यहाँ पर अगर आप नाप कर लेना चाहें तो 40% मिट्टी, 40% कंपोस्ट और 20% कोकोपीट मैंने लिया है और ये पॉटिंग मिक्स हमारी तैयार हो गई है। तो पौधे को मैं लगाकर भी आपको इस वीडियो में दिखा देती हूँ। इसके साथ ही आप टिप्स नंबर एट के बारे में भी यहाँ पर जान लीजिए। वो ये है कि अगर आप नया पौधा लगा रहे हैं तो प्लास्टिक की बजाय आप मिट्टी के गमले का इस्तेमाल करें। मैं छत पर Gardening करती हूँ तो मेरे काफ़ी सारे पौधे प्लास्टिक के गमले में लगे हुए हैं, क्योंकि प्लास्टिक का जो गमला है वो मैनेज करना आसान होता है, हल्का होता है। लेकिन अगर आप नया पौधा लगा रहे हैं तो आप कोशिश यही करें कि आप मिट्टी के गमले में ही पौधे को लगाएं। इसके साथ ही आपने देखा है कि मैंने कोई मिट्टी हटाई नहीं, मैंने पौधे को सीधा पॉट से बाहर निकाला और इसके अंदर लगा दिया, क्योंकि जो मिट्टी है वो काफ़ी अच्छी है, जिसके अंदर पौधा लगा हुआ है, काफ़ी हल्की है, भुरभुरी है, वो अपने आप से ही टूट रही है। लेकिन अगर आप नया पौधा लेकर आते हैं, उसकी मिट्टी बहुत सख्त है, तो आप रूट बॉल की जितनी भी एक्स्ट्रा मिट्टी है उसको ज़रूर हटा लीजिए। लेकिन मिट्टी आपको ऐसे हटानी है जिससे कि इसकी जो रूट है इसको नुकसान ना पहुंचे, क्योंकि कभी-कभी ज़्यादा मिट्टी हटाने से हमारे जो नया पौधा हम लेकर आए हैं उसकी जड़ को नुकसान पहुंचता है और जैसे ही हम इसे नए पॉट में लगाते हैं तो प्लांट शॉक्ड में चला जाता है। रूट डैमेज होने से पौधा अचानक से ख़राब भी हो सकता है। तो ये गलती कभी भी आप नए पौधे को लगाते समय ना करें। इसके बाद हम पौधे में वाटरिंग करेंगे और वाटरिंग करने के बाद आप कम से कम दो दिन पौधे को छायादार वाली जगह पे रखिए, क्योंकि पौधे को हमने अभी लगाया। तो दो दिन बाद अगर आपका पौधा आपको बिल्कुल वैसा का वैसा ही दिखाई दे जैसा कि हमने इसको लगाया था, इसकी पत्तियाँ बिल्कुल हेल्दी आपको दिखे, तो आप इसे धूप में ट्रांसफ़र कर दीजिए। इसके बाद हम बात करते हैं टिप्स नंबर नाइन की, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है मोगरा के पौधे के बारे में। वो है इसका fertilizer. आपको मोगरा के पौधे में खाद कैसी देनी है। अगर आपके पौधे में फ्लावरिंग नहीं आ रही है, नई ब्रांच नहीं निकल कर आ रही है, कलियां नहीं बन, तो अच्छी फ्लावरिंग के लिए आपको अपने मोगरा के पौधे में कौन सा खाद देना है, कौन सा वो मार्केट का fertilizer है जो आप खरीद कर अपने मोगरा के पौधे को दे सकते हैं, या फिर कौन से ऐसे Homemade fertilizer है जो आप घर पर बनाकर अपने मोगरा के पौधे में डाल सकते हैं, जिससे कि आपके मोगरा के पौधे की फ्लावरिंग बढ़ जाएगी। जैसे कि ये पौधा आपको दिखाई दे रहा है, आज ही मैंने इसकी प्रूनिंग करी है, इसकी पुरानी ब्रांचेस थी तो मैंने इसकी प्रूनिंग कर दी, इसमें एक फ्लावरिंग हो चुकी है, लेकिन ब्रांच बहुत ज़्यादा हेल्दी ना होने की वजह से मैंने इसकी ऊपर की सारी ब्रांचेस काट करके निकाल दी। तो अब टाइम है इसको एक fertilizer देने का, जिससे कि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा नई ब्रांचेस निकल कर आए। तो यहाँ मैंने जो चीज़ें ली हैं वो मैं आपको दिखा देती हूँ। मोगरा के पौधे में जो fertilizer हम डालते हैं, इसमें दो ऐसी चीज़ें हैं जो कि अच्छी मात्रा में पौधे को मिलनी चाहिए, वो है नाइट्रोजन और फास्फोरस। मोगरा के पौधे में नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए महीने में एक बार आप इसे कोई कंपोस्ट ज़रूर दें। गोबर की खाद सबसे बढ़िया कंपोस्ट है, लेकिन गोबर की खाद ना होने पर आप वर्मी कंपोस्ट दे सकते हैं। ये जो सारी खाद मैंने ली है ये मेरे 12 इंच के पॉट के लिए मैंने लिया है, जिसमें मैंने 200 ग्राम गोबर की खाद ली है। जो दूसरी चीज़ आपको दिखाई दे रही है पीले रंग की, ये है तीन चम्मच सरसों की खली। और ये जो बड़े-बड़े से दाने आपको ग्रेन्यूल्स दिखाई दे रहे हैं, ये है आधा चम्मच डीएपी के दाने। डीएपी से इसको बहुत अच्छी मात्रा में नाइट्रोजन और फास्फोरस मिलेगा। इसके साथ ही मैंने लिया था एक चम्मच सीवीड fertilizer. तो ये जो कॉम्बिनेशन है आपको अपने मोगरा के पौधे में महीने में सिर्फ एक बार देना है। अगर आपके पास मोगरा का पौधा है और फूल नहीं दे रहा है तो इस fertilizer को आप महीने में एक बार अपने पौधे में डाल सकते हैं। इससे ज़्यादा आपको इसको अपने पौधे में नहीं देना है। इसको डालने से पहले इन सारी चीज़ों को अच्छे से आप मिक्स कर लीजिए और मिक्स करने के बाद आपको अपने पौधे की जड़ के आसपास चारों तरफ इस खाद को अच्छे से डाल देना है। इससे पहले पौधे की थोड़ी सी मिट्टी की गुड़ाई ज़रूर कर लें आप, जब भी ये खाद आप अपने पौधे में डालते हैं। तो फ्रेंड्स, ये तो रहा मोगरा के पौधे के लिए कुछ ऐसे fertilizer जो कि आप मार्केट से ले सकते हैं अगर आप मार्केट से लेना चाहते हैं। लेकिन अगर आपके पास एक दो पौधे हैं, मोगरा का एक पौधा है और उसके अंदर फ्लावरिंग नहीं हो रही है, तो घर में ही पाई जाने वाली कुछ ऐसे Homemade fertilizer हैं जिनका लगातार इस्तेमाल करके आप अपने मोगरा के पौधे पर अच्छी फ्लावरिंग ले सकते हैं। ये सारी ही चीज़ें बहुत ही आसानी से हमको हमारे घर के किचन में ही मिल जाती है, जिसमें सबसे पहला जो Homemade fertilizer आता है वो आता है केले का छिलका। केले के छिलके को सुखाकर आप एक बहुत ही बढ़िया Homemade fertilizer बना सकते हैं। प्याज के छिलके का इस्तेमाल आप कर सकते हैं या फिर सूखी चाय की पत्ती।
जो चाय की पत्ती चाय की छन्नी में बच जाती है, चाय बनाने के बाद आप उसको फेंके ना, आप उसको धोकर सुखाकर इसका इस्तेमाल अपने मोगरा के पौधे पे कर सकते हैं। इससे नाइट्रोजन की बहुत अच्छी मात्रा मिलती है हमारे पौधे को। आलू के छिलके का इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। आलू के छिलके से और केले के छिलके से पोटाशियम की बहुत अच्छी मात्रा मिलती है। प्याज के छिलके से भी बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स और पोटाश की बहुत अच्छी मात्रा हमारे पौधे को मिल जाती है। आप फ्रेश टी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि जो चाय की पत्ती उबली नहीं होती है उसको भी आप एक चम्मच महीने में एक बार अपने मोगरा के पौधे में डाल सकते हैं। लेकिन जो चाय की पत्ती आप सुखा कर धोकर अपने पौधे में डालते हैं, यानी कि जो उबली चाय की पत्ती, उसका इस्तेमाल आप ज़्यादा क्वांटिटी में अपने पौधे में कर सकते हैं। तो ये सारे fertilizer आप पाउडर बनाकर भी अपने पौधे में इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप इसका लिक्विड fertilizer बनाकर भी अपने मोगरा के पौधे को दे सकते हैं। आप इन सभी छिलकों को भिगोकर एक दिन के लिए रख दीजिए और अगले दिन जो लिक्विड fertilizer बनता है उसको आप अगर अपने पौधे में डाल देते हैं तो इससे आपके मोगरा के पौधे में बहुत अच्छी फ्लावरिंग होगी। तो ज़रूरी नहीं है कि आप मार्केट का fertilizer लें। इन Homemade fertilizer का इस्तेमाल करके भी आप अपने मोगरा के पौधे पर बहुत अच्छी फ्लावरिंग ले सकते हैं। इस लिक्विड fertilizer का इस्तेमाल आप 10 दिन में या फिर हफ्ते में भी एक बार अपने पौधे के ऊपर करेंगे तो इससे आपके मोगरा के पौधे को कोई भी हार्म नहीं होगा, कोई भी नुकसान नहीं करेगा और आपका पौधा बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता रहेगा। टिप्स नंबर टेन, जो कि आखिरी टिप है मोगरा के पौधे के लिए। मोगरा का पौधा एक ऐसा पौधा है जिसमें बहुत ज़्यादा फंगस या फिर इंसेक्ट्स नहीं लगते हैं, लेकिन कभी-कभी इसके पत्तियों के ऊपर कुछ ऐसे कीड़े लग जाते हैं जो इसकी पत्तियों को खा लेते हैं या फिर पत्तियों का रस चूस लेते हैं। इस प्रकार के इंसेक्ट्स को ख़त्म करने के लिए आप सिर्फ बेकिंग सोडा को अपने पौधे के ऊपर स्प्रे कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में।